वेलकम टू मधुवन पशु सेवा केन्द्र।
नमस्कार साथियों, वो मेरे प्यारे पशुपालक भाइयों। आज मैं जिस डिजीज़ या जिस टॉपिक के बारे में या जिस रोग के बारे में आपसे बात करने वाला हूँ, वो ज़्यादातर है गाय यानी काव नस्ल के अंदर पाई जाती है। लेकिन साथियों, ये अपने आप में कोई रोग भी नहीं होता है। बहुत कम केसों में देखा गया है कि ये बफेलो के अंदर भी पाई जाए। तो साथियों, ये दिक्कत क्या है? लेकिन इससे पहले साथियों, यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाएँ ताकि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। साथियों, बहुत सारे पशु जब उनका हीट सर्किल आता है और अपनी हीट को जब वो डाउन करते हैं तो बलवा के रास्ते साथियों वो बहुत सारा कच्चा blood फेंकते हैं। ये क्यों फेंकते हैं? क्या जब गाय हीट पे आती है और blood देती है तो वो ग्यावन या प्रेग्नेंट हो सकती है? बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं, लेकिन ये blood कैसा फेंकती है वो मैं पहले आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए सर, ये जो हीफर है एच एफ नस्ल से है और ये तीन दिन पहले हीट पे आई थी और आज ये blood फेंक रही है। और ये blood जो होता है साथियों, हमारा पशु एक बार या लास्ट दो बार कच्चा blood दे सकता है। ये क्यों देता है और ये blood आता किस जगह से है? और ये blood हमारा जो पशु होता है हीट समाप्त होने के बाद ही क्यों देता है? ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं साथियों, जो वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने की पूर्ण कोशिश करूंगा। और दूसरा साथियों, क्या ऐसा पशु प्रेग्नेंट रुक सकता है या नहीं रुक सकता है? लेकिन उससे पहले साथियों, थोड़ा पशुपालक भाई से भी जानने की कोशिश करते हैं। आपका नाम क्या है?
चंद्रेश नाम चंद्रेश।
चंद्रेश जी, ये जो आपकी गाय है ये कितने दिन की है?
होगी करीब दो, दो साल करीब होगी।
दो साल के, यानी डेढ़ दो साल के तकरीबन ये एज है इसकी, है ना?
हम्म हम्म।
तो ये हीट पे कब से आने लगी है, तकरीबन कितने दिनों से?
खाली है पाँच छः महीना।
पाँच महीने से, यानी करीबन तीन चार बार हीट पे आ चुकी है।
हम्म।
आपने इसको कितनी बार ज्ञापन करा दिया अब तक?
दो तीन बार करा दी।
तीन बार ज्ञापन भी करा दिया, यानी एक बार तो इसे आपने आर्टिफिशियल इंसीमेशन यानी AI कराई थी, फिर उसके बाद जो नेचुरल AI कराते हैं सांड के द्वारा, उससे भी कराई थी, है ना?
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म दवाई हाँ दवाई दवाई दवाई।
लेकिन इसने हर बार blood दिया है, खून दिया है।
खून देते
तो जब आप ये खून देती है, आपने डॉक्टर्स को दिखाया है या जिस AI टेक्नीशियन को दिखाया है, उन्होंने क्या बताया जब ये खून देती है?
इन्फेक्शन होता हूँ इन्फेक्शन है।
उन्होंने बताया कि इसके अंदर इन्फेक्शन है, है ना?
हम्म।
blood देने को उन्होंने बताया इन्फेक्शन है।
हम्म।
तो आप ये जानना चाहेंगे कि ये खून क्यों देती है, क्यों देती है, ये भी मैं आपको बताऊंगा।
होता है।
दूसरा, ये सही हो जाएगी और ये अपने आप में कोई बीमारी नहीं होती है और ये पक्का कंसीव करेगी, ज्ञावन रुकेगी।
हम्म।
ये सारा सिस्टम बच्चेदानी के ऊपर डिपेंड करता है, पशु के ज्ञावन रुकना और न रुकने की कंडीशन पर, ठीक है?
हम्म। हम्म।
तो इसकी बच्चेदानी भी चेक की जाएगी, उसके बाद में आपको बताया जाएगा, ठीक है?
हम्म।
और ये ज़्यादातर भ्रांतियां हैं फील्ड के अंदर कि ये गाय खून दे रही है तो ज्ञावन नहीं रुकेगी, या बहुत से लोग कहते हैं कि इन्फेक्शन हो गया, ये इन्फेक्शन ज़्यादा बताते हैं, लेकिन ये ऐसी कोई समस्या नहीं है और आपको ये बताया जाएगा कि क्या परेशानी है इसको, ठीक है?
हम्म। इन्फेक्शन होता इन्फेक्शन। हम्म।
रुक जाएगी ज्ञावन। तो देखा साथियों, गांव के अंतर्गत बहुत सारे डॉक्टर्स इस प्रकार के होते हैं और उनके अंदर ये भ्रांतियां होती है कि जब पशु हीट पे आता है और उसके बाद में जब वो blood देता है और उसे वो इन्फेक्शन का रूप लेते हैं। नहीं साथियों, ऐसा नहीं होता है। पशु का ज्ञावन न रुकना एक अलग वजह हो सकती है। पशु Heat के बाद में blood देना उसकी एक अलग वजह होती है। वो वजह क्या होती है? पहला हम टॉपिक लेते हैं कि पशु कंसीव नहीं कर रहा है तो उसके लिए मादा के जो ऑर्गन्स होते हैं, पांच प्रकार के अंग जो होते हैं, उनमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई दिक्कत हो सकती है। जैसे सर्विक्स में सर्वाइटिस हो, जहां से आपकी गन सही तरीके से पास नहीं हो पा रही हो। दूसरा, उसका प्रॉपर यूट्रस साइज कितना है। तीसरा साथियों, अंड नलका जिसे हम ओविडक्ट कहते हैं। और चौथा साथियों, ओवरी।
ओवरी पर जो हीट के समय हमारा ओवुलेशन होना चाहिए वो प्रॉपर रूप से हो रहा है या नहीं हो रहा है। और पांचवा मेन चीज होती है साथियों इन्फेक्शन। इन्फेक्शन हो या यूट्रस में स्वेलिंग हो, वो तब होता है जब आपका जो म्यूकस डिस्चार्ज है वो किस प्रकार का आ रहा है और कैसी गंदगी दे रहा है। अगर ये सारी चीजें फिट हैं और जो AI टेक्नीशियन है वो जब सीमन इंसीमेशन करता है वो बढ़िया हीट पर और सही जगह पर कर रहा है, तब आपका पशु कंसीव करेगा। रही बात पशु के हीट के बाद में blood आना, तो साथियों मैं आपको एक क्लियर बता देना चाहता हूं कि जब हमारा पशु हीट में आता है और हीट बढ़ती जाती है तो हमारे पशु के शरीर में जो एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल होता है वो भी बहुत हाई चला जाता है और वो भी बढ़ता जाता है साथियों। और वो तब तक बढ़ता है, पशु तब तक हीट पर रहता है जब उसके ओवरी का जो फॉलिकल रैप्चर नहीं होता, और रैप्चर होने के बाद में जैसे ही पशु ठंडा पड़ता है तो साथियों जो एस्ट्रोजन का लेवल होता है वो भी एक साथ डाउन होता है और पशु साथियों उसके दूसरे दिन उसके यूट्रस से blood आता है। जबकि ये इस चीज का पक्का साइन होता है साथियों कि पशु का सॉल्टी रूप से 100% ओवुलेशन हुआ है यदि उसने blood दिया है तो। क्योंकि साथियों ओवरी से ही जब फॉलिक रैप्चर होता है वहीं से ये blood आता है। एक और मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं साथियों, बहुत से डॉक्टर्स के अंदर ये भ्रांतियां होती है, म्यूकस डिस्चार्ज आता कहां से है, तो आज मैं आपको वो भी बता देना चाहता हूं साथियों। जो हमारी गाय या भैंस जब हीट पर आती है तो यूट्रस के जो कॉर्डिलेंस होते हैं वो हमारे डिस्चार्ज का निर्माण करते हैं और हीट के समय वो निकलते हैं और बलवा के रास्ते हमें बाहरी साइन के रूप में दिखाई देते हैं। तो साथियों आप ये क्लियर समझ गए होंगे कि जैसे ही पशु अपनी हीट सर्किल में आता है और स्टार्टिंग हीट से जैसे ही मैटिस्ट्रिस की तरफ जाता है, यानी लास्ट हीट की तरफ जाता है जहां पर उसका ओवुलेशन होता है, ओवुलेशन होने के बाद में हीट शांत होने के बाद में उसके दूसरे दिन पशु का blood आता है और ये blood ओवरी से जब फॉलिक रैप्चर होता है उस कंडीशन से वहां से निकल करके बलवा के रास्ते हमें दिखाई देता है और ये अपने आप में एक कोई रोग नहीं होता है और ना ही हमें इस चीज का कोई इलाज करना चाहिए। सिर्फ हमें अगर इलाज करना है तो यूट्रस के जो पाँच ऑर्गन्स होते हैं या फोर ऑर्गन्स जो आपको क्लियर रूप से समझ में आते हैं, पाँच ऑर्गन्स है तो वल्वा के में इन्फेक्शन न हो, वल्वा के होल में इन्फेक्शन न हो, सर्विक्स में कोई दिक्कत न हो, यूट्रस का प्रॉपर साइज़ हो, ओविडक्ट नली का प्रॉपर साइज़ हो, ओवरी का ओवुलेशन फिक्स टाइम पर हो रहा हो, या आपका जो सीमन इंसीमेशन है, कंडीशन है, वो सही हीट को नहीं कैच कर पा रही हो, ये सारी समस्या रहती हैं। बाकी और कोई समस्या नहीं रहती है। धन्यवाद।